नमस्कार, आपका स्वागत है। भगवान श्री कृष्ण ने विद्यार्थियों के लिए सफलता का बहुत ही प्रभावशाली मंत्र बताया है। श्री कृष्ण ने ऐसी सात बातें बताई है। यदि कोई विद्यार्थी यह सात बातें ध्यान में रखता है तो वह कभी असफल नहीं हो सकता। उस पर देवी saraswati की कृपा सदैव ही बनी रहेगी और वह संसार में कीर्ति प्राप्त करेगा। आज के समय में कई विद्यार्थी मेहनत करते हैं, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिलती। किंतु कुछ विद्यार्थी ऐसे भी होते हैं, उन्हें पढ़ाई करने का मन नहीं करता, उन्हें पढ़ाई एक बोझ लगने लगती है। इन सभी के पीछे उनके माता पिता का दोष होता है। माता पिता जोर जबरदस्ती से अपने बालकों को विद्या प्राप्ति के लिए मजबूर करते हैं, बल्कि उन्हें सही राह नहीं दिखाते। श्री कृष्ण ने विद्यार्थियों को सही राह दिखाई है, जिसे प्रत्येक माता पिता और विद्यार्थी को अवश्य जान लेना चाहिए। जो विद्यार्थी इन सात बातों का पालन करेगा उसे कभी अपयश नहीं मिलेगा। तो चलिए जान लेते हैं उन सात बातों के बारे में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को लाइक करना न भूलें। सबसे पहली बात, विद्या प्राप्त करने का उद्देश्य। श्री कृष्ण के अनुसार प्रत्येक मनुष्य का विद्या प्राप्ति का उद्देश्य क्या है, इसी से उसकी सफलता और असफलता जुड़ी होती है। अगर विद्या प्राप्त करने का उद्देश्य कल्याणकारी होता है तो वह अवश्य ही सफल होगा, और यदि विद्या प्राप्त करने का उद्देश्य विनाशकारी होता है तो उसे कभी सफलता नहीं मिलेगी। अर्थात प्रत्येक विद्यार्थी को अपने मन में यह बात रखकर पढ़ाई करनी चाहिए कि वह पढ़ लिख कर दूसरों के लिए कोई अच्छा काम करेगा, वह दूसरों की मदद करेगा, कोई कल्याणकारी कार्य करेगा। ना कि विद्यार्थी को ऐसे सोचना चाहिए कि मैं कोई बड़ा आदमी बनकर सभी को दिखाऊंगा। दिखाने के उद्देश्य से पढ़ाई ना करे अथवा पढ़ाई करके किसी से बदला लेना, किसी को नीचा दिखाना, किसी का अपमान करना, ऐसे मूर्खतापूर्ण कार्यों के लिए विद्या ग्रहण नहीं करनी चाहिए। श्री कृष्ण कहते हैं, जो अच्छे उद्देश्य से विद्या ग्रहण करेगा वह कभी असफल नहीं होगा। सभी देवी देवता उसकी सहायता करेंगे। दूसरी बात, गुरु का अपमान। श्री कृष्ण कहते हैं कि चाहे गुरु कैसा भी हो, उसका कभी अपमान नहीं करना चाहिए। मन में प्रयत्न करके अपने गुरु के लिए सम्मान की भावना रखनी चाहिए। गुरु से द्वेष करने वाला व्यक्ति कभी ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाता है। तीसरी बात, किताबों का अपमान। श्री कृष्ण कहते हैं, ग्रंथों में और पुस्तकों में देवी saraswati साक्षात ज्ञान रूप में वास करती है। किताबों का कभी अपमान ना करे। किताबें कभी चुरानी नहीं चाहिए। किताबें पढ़ते समय जूते चप्पल पहनकर किताबों को तोड़ मरोड़ कर उनका उपयोग करना सर्वथा अनुचित होता है। किताबों को पूरे सम्मान के साथ अपने सम्मुख रखकर उन्हें प्रणाम करके पूरे मन से उनका अध्ययन करे।
आपको ज्ञान अवश्य प्राप्त होगा। चौथी बात, अध्ययन का समय। श्री कृष्ण के अनुसार ब्रह्म मुहूर्त ही अध्ययन, ध्यान तथा विद्या ग्रहण के लिए सर्वोत्तम समय होता है। इस समय पर प्राप्त किया हुआ ज्ञान कभी नष्ट नहीं होता है। इस समय पर किए गए सभी कार्य मनुष्य को फल अवश्य प्रदान करते हैं। पांचवी बात, अध्ययन की दिशा। श्री कृष्ण के अनुसार अध्ययन के लिए सर्वोत्तम दिशा होती है पूर्व तथा उत्तर दिशा। प्रत्येक विद्यार्थी को इस दिशा की ओर मुख करके अध्ययन करना चाहिए। यह दिशा अत्यंत शुभ तथा सकारात्मक होती है। इन दिशाओं में ही देवी saraswati का वास होता है। छठी बात, काम वासना। श्री कृष्ण कहते हैं, विद्या ग्रहण करने वाले प्रत्येक मनुष्य को ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। ब्रह्मचर्य ही बुद्धि को बल प्रदान करता है। ब्रह्मचर्य के पालन से बड़े बड़े ध्येयों को प्राप्त किया जा सकता है। इसलिए प्रत्येक विद्यार्थी को ब्रह्मचर्य का पालन अवश्य करना चाहिए। सातवीं बात, आलस्य। श्री कृष्ण कहते हैं, आलस्य से बल तथा बुद्धि का नाश होता है। दीर्घ निद्रा तथा तंद्रा ये बुद्धि का नाश करने वाले हैं। विद्या चाहने वाले को सुखों का त्याग करना चाहिए। आलसी मनुष्य किसी भी कार्य में सफलता पा नहीं सकता। आलस्य उसके सभी गुणों को नष्ट करके उसके दुर्गुणों को उजागर करता है। तो दोस्तों, ये थी वह सात बातें जो किसी भी विद्यार्थी को ध्यान में रखनी चाहिए। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय श्री कृष्ण लिखना न भूले। आप सभी का धन्यवाद।